नमस्कार दोस्तों, मैं आपका दोस्त पवन प्रताप आपके अपने technical channel total power solution पर। अगर आप लोग रिपेयरिंग सीखना चाहते हैं अप्लायंसेज की, इंस्ट्रूमेंट्स की, डिवाइसेस की, तो सबसे पहले आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन दबा दें ताकि आप लोगों तक नए वीडियोस की नोटिफिकेशन लगातार मिलती रहे। उसके बाद आज आप हमारा रिपेयरिंग का वीडियो देखें। अगर आपको हमारा रिपेयरिंग का ये वीडियो पसंद आता है तो इसी तरह के रिपेयरिंग के वीडियोस को देखने के लिए आप हमारे चैनल की प्लेलिस्ट पे जाके अलग अलग अप्लायंसेज के, डिवाइसेज के, इंस्ट्रूमेंट्स के रिपेयरिंग के वीडियोस देख सकते हैं, सीख सकते हैं।
दोस्तों, आज हमारे पास रिपेयरिंग के लिए हीरो इलेक्ट्रिक का जो इलेक्ट्रिक टू व्हीलर आता है उसका ये batterycharger आया है रिपेयरिंग के लिए, और हमने इस चार्जर की रिपेयरिंग यहाँ पे स्टार्ट भी कर दी थी, लेकिन क्योंकि इसमें जो फॉल्ट है वो काफ़ी इंटरेस्टिंग है, इसलिए ये वीडियो मैं आप लोगों के लिए अपलोड कर रहा हूं ताकि आप लोगों को भी इस वीडियो से काफ़ी कुछ सीखने को मिलेगा। तो कस्टमर की कंप्लेंट थी कि ये जो चार्जर है बैटरी को चार्ज नहीं करता है। हमने भी इसको चेक किया तो इसने बैटरी को चार्ज नहीं किया, ये इसके अंदर एक्चुअल प्रॉब्लम थी। पीसीबी को हमने बाहर निकाल के इसके कंपोनेंट को चेक करने की कोशिश की तो यहाँ पे इसकी आउटपुट पे दो मोस्फेट लगते हैं, सीरीज में लगते हैं पॉजिटिव के। ये दोनों मोस्फेट, ये भी मोस्फेट भी आपके एक दूसरे के सीरीज में हैं। ये दोनों मोस्फेट आपके यहाँ पे शॉर्ट थे, ये मोस्फेट हैं, ये दोनों मोस्फेट आपके शॉर्ट थे। साथ में जो है इन मोस्फेट के जो सेकंड वाला मोस्फेट है उसके ड्रेन से जो पॉजिटिव पे आउटपुट पे जो ट्रैक जाता है वो भी बर्न्ट था, उसको भी मैं कोशिश करूंगा नज़दीक से दिखाएं। ये वो प्रिंट है, ये रेड जो है पॉजिटिव पे आपका आउटपुट निकलता है इस मोस्फेट के ड्रेन से। ये यहाँ पे प्रिंट आपका ओपन था, मोस्फेट यहाँ पे शॉर्ट हो गए थे, प्रिंट भी यहाँ पे ओपन हो गया। दोस्तों इसमें जो मोस्फेट लगे थे वो मैं आपको नज़दीक से दिखा देता हूँ। जी पी एक सौ दस एन टेन एस एल, ये ये सेवेंटी थ्री एम्पेयर सौ वोल्ट के मोस्फेट हैं जो कि यहाँ दो लगे थे सीरीज में, दोनों ही शॉर्ट थे। मैं आपको चेक भी करवा देता हूँ यहाँ पे मल्टीमीटर को डायोड मोड पे करके। उसके बाद हमने इसकी जगह पे कौन से मोस्फेट लगाए हैं वो भी मैं आपको बताऊंगा। यहाँ पे ये बीच का जो हीट सिंक का ड्रेन है, तीसरा जो है सोर्स है। ये मल्टीमीटर पे आप देखेंगे तो ये जीरो जीरो इसने दिखाया है, ये शॉर्ट है। इसको अगर आप चेक करेंगे बीच वाला जो है वो ड्रेन है और तीसरा जो है सोर्स है, ये जीरो जीरो इसने दिखाया। पहले पे लगाएंगे तो आपको यहाँ पे ऑयल दिखा रहा है, यानी कि इस मोस्फेट का गेट जो है वो शॉर्ट नहीं है।
सिर्फ ड्रेन और सोर्स शॉर्ट है। इसके फर्स्ट वाले पे लगाएंगे तो जो गेट है वो भी कोई वैल्यू शो कर रहा है यहाँ पे 1.636, 1.636, यानी कि इसका जो गेट है वो भी कहीं ना कहीं ड्रेन के साथ उसका लीकेज हुआ है, उसके अंदर कुछ डैमेज हुआ है। तो ये संभावना भी बनती है कि इसका जो गेट का सर्किट है उसमें भी कुछ इम्पैक्ट आया हो, उसमें भी कोई फॉल्ट आया हो। अगर ड्रेन और सोर्स अगर शॉर्ट हैं तो ड्राइव वाले सर्किट में प्रॉब्लम रहने की संभावना कम रहती है। अगर गेट भी शॉर्ट हो जाए या गेट के अंदर लीकेज हो जाए तब ये पॉसिबिलिटी बन जाती है कि उसके जो गेट को ड्राइव करने वाला सर्किट है उसमें भी कोई प्रॉब्लम आ जाए। हमने इसकी जगह पे जो मोस्फेट लगाए हैं उनका नंबर है के हंड्रेड ई टेन, यानी कि वो लगभग 200 एम्पेयर के मोस्फेट और 100 वोल्ट के हैं। वो मेरे पास अवेलेबल थे इसलिए मैंने उनको यहाँ पे इसकी जगह पे लगा दिया है। वो दोनों मोस्फेट मैंने यहाँ पे लगा दिए हैं। मैंने आपको बताया था कि इसकी रिपेयरिंग मैंने स्टार्ट कर दी थी, उसके बाद मुझे इंटरेस्टिंग फॉल्ट लगा, इसलिए आप लोगों के लिए ये वीडियो अपलोड कर रहा हूँ। वो हमने यहाँ पे मोस्फेट चेंज कर दिए हैं। अब इसको यहाँ पे हम चार्जर को ऑन करके देखेंगे क्या इसमें आगे प्रॉब्लम आती है, कैसे हम उसको रेक्टिफाई कर सकते हैं, सोल्व कर सकते हैं। क्योंकि हमारा ये जो batterycharger है ये 48 वोल्ट का है, इसलिए हमने चार बैटरियों को कनेक्ट करने के लिए दो जिगों को सीरीज में किया है। डबल बैटरी का यहाँ पे मेरे पास अरेंजमेंट है और दूसरी जिग पे भी डबल बैटरी का अरेंजमेंट है। दोनों को हमने यहाँ पे सीरीज में कर दिया है। वोल्टेज यहाँ पे इसकी 25 वोल्ट है और दूसरी जिग पे जो वोल्टेज है वो आपकी 24 वोल्ट है। टोटल 49 वोल्ट आपकी यहाँ पे हो गई है। लेकिन यहाँ पे ये 25 ही शो करेगा क्योंकि यहाँ पे दो ही बैटरी कनेक्ट हैं और इसकी सीरीज में दूसरी जिग है वहाँ पे भी 24 वोल्ट है। एम्पेयर आपका यहाँ पे ये शो कर देगा आपको, इसलिए हमने इनको दोनों को जिगों को सीरीज में कनेक्ट कर लिया है। अब आगे करके देखते हैं। ये मेरे पास वो पीसीबी है जिसके अंदर फॉल्ट था, जो प्रिंट था उसको हमने यहाँ पे कनेक्ट कर दिया है एक वायर के थ्रू, ताकि सर्किट हमारा यहाँ पे पूरा हो जाए। मल्टीमीटर को कर लेते हैं डीसी वोल्ट पे। बैटरी एमसीबी हमने यहाँ पे ऑन कर दी है। मैं मल्टीमीटर को अच्छे से सेट कर देता हूँ ताकि आपको रीडिंग जो है अच्छे से दिखाई दे। सबसे पहले हम बैटरी वोल्टेज यहाँ पे चेक करेंगे। नेगेटिव आपका ये है और पॉजिटिव आपका ये है रेड वाला। टोटल वोल्टेज आपकी बैटरी वोल्टेज है 49.4 वोल्ट। अभी हमने मेंस कनेक्ट नहीं की है इसलिए आपका मोस्फेट से पहले यहाँ पे डीसी आपको शो नहीं करेगा। जो दोनों मोस्फेट सीरीज में हैं, जो कि हमारे यहाँ पे जो फिल्टर कैपेसिटर लगे हैं उनसे होते हुए आपका ये फिल्टर कैपेसिटर से होते हुए और आपका दोनों मोस्फेट से होते हुए ये आपका यहाँ पे पॉजिटिव आपका बैटरी से कनेक्ट होता है। तो मोस्फेट से पहले अगर आप चेक करेंगे तो आपका कोई वोल्टेज यहाँ पे शो नहीं कर रहा है। ये कैपेसिटर के अंदर 1 वोल्ट पड़ी है तो वो आपका शो कर रहा है यहाँ पे।
मोसफेट के बाद अगर आप देखेंगे तो बैटरी वोल्टेज पूरी पूरी ये आपको दिखा रहा है। अब मैं मेंस को ऑन करता हूँ, मेंस एमसीबी को, सॉरी मेंस का जो स्विच है उसको ऑन करता हूँ। अब यहाँ पे क्या स्टेटस है वो चेक करते हैं। नेगेटिव आपका ये कॉमन है जो कि यहाँ पे रेजिस्टेंस के थ्रू, शंट रेजिस्टेंस के थ्रू जाता है। अब यहाँ पे अभी चेक करेंगे तो वही 49 वोल्ट है। मोसफेट से पहले अगर हम चेक करेंगे जहाँ पे एक वोल्ट थी वहाँ पे अब 44.8 यानी कि लगभग चौवन से पचपन वोल्ट के आसपास है, जो कि इस चार्जर की चार्जर वोल्टेज है। लेकिन ये जो चार्जर वोल्टेज है ये आपका बैटरी तक नहीं पहुँच पा रहा है, जबकि हमने दोनों मोसफेट यहाँ पे चेंज कर दिए हैं और इसका जो सर्किट है उसको भी हमने पूरा कर दिया है। वोल्टेज यहाँ पे बैटरी की वोल्टेज राइज नहीं हो रही है और ना ही हमारा यहाँ पे चार्जिंग करंट आया है। वो मैं आपको दिखा देता हूँ। यहाँ पे यहाँ पे चार्जिंग करंट भी नहीं आया है और हमारे चार्जर ने यहाँ पे काम करना शुरू कर दिया है, क्योंकि चार्जर वोल्टेज यहाँ पे 54.8 वोल्ट बन गई है। अब हमने समझना ये है कि अब ये हमारे मोसफेट ऑन क्यों नहीं हुए। इसका मतलब हमारे ड्राइवर सर्किट में भी कोई ना कोई प्रॉब्लम है। इसको कैसे रेक्टिफाई करेंगे उसको हम यहाँ पे समझेंगे। उसके लिए सबसे पहले आप ये चेक करें कि इसके जो गेट और सोर्स है उस पर अगर आप चेक करेंगे, ये दोनों के सोर्स यहाँ पे शॉर्ट हैं, उस पर लगाएँ नेगेटिव और आपका जो गेट है उस पर लगाएँ, ये देखिए यहाँ पे कोई भी वोल्टेज ये शो नहीं कर रहा है, यानी कि मोसफेट के गेट ड्राइव वोल्टेज नहीं आई है। और यहाँ पे हम ड्राइव वोल्टेज इसलिए नहीं बोलेंगे, पल्स इसलिए नहीं बोलेंगे क्योंकि दोस्तों ये जो मोसफेट होते हैं सीरीज में, इनको पल्स के रूप में ड्राइव नहीं आती है। सिंपल इसका जो ऑन ऑफ होता है, या तो यहाँ पे 12 या 15 वोल्ट डायरेक्ट मिल जाएगी या तो 12 या 15 वोल्ट नहीं मिलेगी, क्योंकि ये जो मोसफेट हैं इनकी स्विचिंग नहीं होती है। इन मोसफेट को सिर्फ ऑन या ऑफ करते हैं, जैसे कि हमारे रिले को करते हैं। कुछ जो कंपनियां हैं वो इन मोसफेट की जगह पे रिले भी यूज करती हैं। रिले को या तो कनेक्ट करेंगे या तो डिस्कनेक्ट करेंगे। उसको हमारा जो स्विचिंग होती है इन्वर्टर वगैरह में या इसके प्राइमरी सेक्शन में, उस तरह से स्विचिंग यहाँ पे नहीं होती है। इसमें सिंपली इसको 12 या 15 वोल्ट से ऑन करके छोड़ दिया जाता है ताकि ये सर्किट पूरा हो जाए। जब हमारा बैटरी पूरी चार्ज हो जाएगी तो इसको यहाँ से जो 12 या 15 वोल्ट है उसको यहाँ से रिमूव करेंगे, उसको लो कर देंगे तो ये मोसफेट आपके ऑफ हो जाते हैं ताकि बैटरी इससे डिस्कनेक्ट हो जाए, जैसी हमारी रिले में होती है। दोस्तों जो मोसफेट की सप्लाई का सर्किट है उसको यहाँ पे चेक करें, समझें। उससे पहले हम एक ट्रिक यहाँ पे करते हैं। ट्रिक क्या है कि ये जो दो मोसफेट को सीरीज में करके जो स्विच बनाया है, इस स्विच को हम बाईपास करते हैं। ये जो पॉजिटिव है इसको हम डायरेक्ट यहाँ पे कनेक्ट कर देते हैं। तो बैटरी का जो पॉजिटिव है अब उसको हमने यहाँ से उठा के दोनों मोसफेट के पहले जहाँ पे हमारा चौवन वोल्ट बन रहा था वहाँ पे कनेक्ट कर दिया है। अब मैं ऑन करता हूँ पहले बैटरी को।
अब आप देखेंगे तो यहाँ पे बैटरी की वोल्टेज आगे आ गई है 49 वोल्ट। अब मैं मेंस को ऑन करता हूँ, मेंस को ऑन करता हूँ, देखिए ये फैन यहाँ पे घूमना स्टार्ट हुआ है और यहाँ पे वोल्टेज चेक करते हैं 54 वोल्ट। एम्पेयर देखेंगे तो एम्पेयर भी यहाँ पे आ गया है, क्योंकि बैटरियाँ यहाँ पे चार्ज हैं तो एम्पेयर यहाँ पे कम आया है, लगभग तीन एम्पेयर के आसपास आ गया है। बैटरियाँ क्योंकि पुरानी हैं तो तुरंत यहाँ पे 29 वोल्ट पे ये पहुँच गई है और लगभग उतने ही वोल्ट से कम वहाँ पे पहुँच गई है, तो लगभग चौवन वोल्ट के आसपास वो पहुँच गई है, इसलिए एम्पेयर यहाँ पे कम है, लेकिन हमारा सर्किट यहाँ पे काम कर गया है। इस ट्रिक से हमने इसको वेरीफाई कर लिया है। अब हम क्या करेंगे कि ऐसा तो छोड़ नहीं सकते, क्योंकि इन मोसफेट को भी हमने यहाँ पे कंट्रोल करना है। अभी अगर आप इस सर्किट को गौर से देखेंगे तो यहाँ पे तीन सप्लाई बनी है। यहाँ पे एक सप्लाई ये है, एक डायोड और एक ये आपका कैपेसिटर है। इस ट्रांसफार्मर की जो सेकेंडरी है उस पर यहाँ पे स्टेप डाउन होके जो वोल्टेज मिलेगी उसको रेक्टिफाई किया, फिल्टर किया। एक डायोड और एक कैपेसिटर ये है, एक डायोड और एक कैपेसिटर यहाँ पे है। यहाँ पे ये जो सप्लाई है इस सर्किट के लिए है, ये जो बीच वाली सप्लाई है वो आपकी फैन के लिए है, जो ऊपर से यहाँ पे ये जो सप्लाई है वो आपकी मोसफेट के लिए है। यहाँ जो सप्लाई बनेगी वो आपका, उसके बाद यहाँ पे एक रेगुलेटर सर्किट बनाया है, एक जिन्नर और एक रेजिस्टेंस का यूज करके। यहाँ पे जिन्नर को और रेजिस्टेंस को सीरीज में लगा के और इसके सप्लाई के अक्रॉस बना दिया, लगा दिया गया है। जितने वोल्ट का ये जिन्नर होगा, मान लीजिए 12 वोल्ट का है तो आपको यहाँ पे मोसफेट को 12 वोल्ट मिल जाएगी गेट और सोर्स पे। 15 वोल्ट का जिन्नर लगाएंगे तो यहाँ पे 15 वोल्ट मिल जाएगी। अब यहाँ पे हम कितना लगा सकते हैं, मुझे ये जो जिन्नर डायोड है या ये रेजिस्टेंस है उसका समझ में समझना पड़ेगा, क्योंकि हमारा जो मोसफेट होता है उसकी अगर आप डाटा शीट देखेंगे तो उसके गेट पे हम प्लस माइनस बीस वोल्ट तक दे सकते हैं। तो पूरा 20 वोल्ट देने की बजाय हम कोशिश करते हैं 12 या 15 वोल्ट दें। पूरा 20 वोल्ट देंगे तो वो आपका मैक्सिमम पे चला जाएगा। अगर 5 वोल्ट देंगे तो वो हो सकता है कि मिस कर जाए, प्रॉपर ऑन ना हो। 12 या 15 वोल्ट अगर हम यहाँ पे देंगे तो मोसफेट आपका प्रॉपर ऑन होता है। तो यहाँ पे ये जिनर है, या तो 12 वोल्ट का होगा या तो 15 वोल्ट का। 12 भी लगाएंगे तो काम करेगा और 15 भी लगाएंगे तो काम करेगा, उसमें बहुत ज़्यादा यहाँ पे फ़र्क नहीं पड़ता है। अब इसको यहाँ पे हम चेक कर लेते हैं। यहाँ पे ये जिनर डायोड है, ये रेजिस्टेंस है और यहाँ से जो सप्लाई निकलेगी वो आपका एक ऑप्टो कपलर के थ्रू होते हुए आपके इस मोसफेट को मिलेगी। अब ये सप्लाई तो यहाँ पे परमानेंट बन गई है, लेकिन इसको ऑन ऑफ करने के लिए यहाँ पे ये जो आपका सर्किट है, ये जो कंट्रोलर है, ये आपका इसके ऑप्टो कपलर को ऑन ऑफ कर सकता है। ऑप्टो कपलर को ऑन करेगा तो ये मोसफेट ऑन हो जाएंगे, ऑप्टो कपलर को ऑफ करेगा तो मोसफेट आपके ऑफ हो जाएंगे।
इस ऑप्टो कपलर के थ्रू आपका ये सर्किट कंट्रोल होता है। इस कंट्रोलर ऑप्टो कपलर को कंट्रोल करता है आपका ये माइक्रो कंट्रोलर। ठीक है सर, अब क्या करेंगे हम यहाँ पे इसको चेक करते हैं एक एक करके। डायोड मोड पे पहले तो रेजिस्टेंस मोड पे चेक करेंगे। ये रेजिस्टेंस लगी है 202 यानी कि 2K की है। इसने 2K नहीं दिखाया, इसने दो सौ अड़सठ ओम दिखाया है दोस्तों, ये भी गलत दिखाया इसने, ये ऐसा होना नहीं चाहिए। जिनर डायोड को चेक करते हैं। जिनर डायोड ने पॉइंट एक सौ तिरसठ, ये भी गलत है, ये भी आपका यहाँ पे गलत दिखा रहा है, यानी कि या तो ये जिनर डायोड शॉर्ट है या तो यहाँ पे ये कैपेसिटर में कुछ प्रॉब्लम है। जिनर के ही ज़्यादा चांस रहते हैं क्योंकि यहाँ पे मोसफेट को कुछ हुआ है तो जिनर डायोड या तो लीक हो गया, शॉर्ट हो गया, या पूरा शॉर्ट ना होके कम शॉर्ट हो गया। इस जिनर डायोड को एक बार ओपन करते हैं और उसके बाद चेक करते हैं। जिनर डायोड को हमने लोकेशन से निकाल के यहाँ पे रख दिया है। डायरेक्ट जिनर डायोड को भी आप चेक कर सकते हैं, सर्किट को भी चेक कर सकते हैं। मैं दोनों ही आपको करके दिखा देता हूँ। मल्टीमीटर को डायोड मोड पे करके आप चेक करें तो ये जिनर ने दिखाया है दोस्तों पॉइंट वन सिक्स थ्री, यानी कि लगभग ये जिनर डायोड यहाँ पे शॉर्ट है। यहाँ पे अगर आप चेक करेंगे तो देखिए यहाँ पे ऑयल दिखाया है। अब रेजिस्टेंस को भी चेक कर सकते हैं। टू के की जो रेजिस्टेंस पहले लगभग 300 ओम के आसपास उसने दिखाया था, अब यहाँ पे वो वैल्यू आपकी एग्जैक्ट सही दिखाएगी 1.96 किलो ओम, पूरा पूरा टू के इसने दिखा दिया है यहाँ पे, जबकि वहाँ पे 300 ओम के आसपास दिखाया था क्योंकि जिनर शॉर्ट था। अब क्या करेंगे, हमने यहाँ पे वेरीफाई कर लिया है। अब यहाँ पे जिनर कौन सा लगाएं, क्योंकि हम यहाँ पे प्लस माइनस बीस वोल्ट तक दे सकते हैं तो उससे नीचे का जिनर लगा सकते हैं, लेकिन बिल्कुल कम वैल्यू का भी नहीं लगाना है। कोशिश करनी है या तो 12 वोल्ट का लगाएं या तो 15 वोल्ट का लगाएं। 12 वोल्ट का भी चलेगा, 15 वोल्ट का ज़्यादा बेटर ऑप्शन है। तो मैं यहाँ पे 15 वोल्ट का जिनर लगा देता हूँ। उसके बाद हम चेक करेंगे आगे का कि इसने सर्किट ने यहाँ पे काम किया या नहीं किया। जिनर शॉर्ट होने की वजह से यहाँ पे जो वोल्टेज है वो नहीं बन पाई थी इस मोसफेट को ऑन करने के लिए। यहाँ पे हमने 15 वोल्ट का जिनर लगा दिया है। जिनर की डायरेक्शन रिवर्स रहती है, इसलिए ये जो कैपेसिटर का नेगेटिव है वहाँ पे जिनर का एनोड लगेगा, और जहाँ पे आपका ये रेजिस्टेंस लगा है वहाँ पे जिनर का कैथोड लगेगा, यानी कि रिवर्स में होता है। वैसे तो यहाँ पे मार्किंग होती है, फिर भी आपका जो जिनर है वो आपका रिवर्स में लगता है, तो जहाँ पे कैथोड है वो आपका नेगेटिव पे लगेगा कैपेसिटर के। यहाँ पे चेक करेंगे तो आपका वैल्यू यहाँ पे पूरी दिखाएगा, देखिए पॉइंट सेवन जो कि पहले पॉइंट वन सिक्स थ्री दिखाया था, अब यहाँ पे पूरी जिनर ने वैल्यू दिखा दी है क्योंकि ये जिनर आपका ठीक है। मल्टीमीटर को कर लेते हैं डीसी वोल्ट पे, बैटरी को करता हूँ ऑन और यहाँ पे चेक करते हैं बैटरी वोल्टेज। ये नेगेटिव है, ये बैटरी वोल्टेज है आपकी 49, यहाँ पे 50 हो गई है क्योंकि हमने एक बार थोड़ा सा उसको चार्ज दिया था। अभी यहाँ पे 50 है क्योंकि मेन सप्लाई कनेक्ट नहीं की है तो यहाँ पे कोई वोल्टेज नहीं है, लगभग एक वोल्ट के आसपास कैपेसिटर की चार्ज वोल्टेज है। मेंस को ऑन करता हूँ, मेंस को ऑन करने के बाद यहाँ पे ये नेगेटिव है, सावधानी से करें आप इसको। और उसके बाद यहाँ पे चेक करें, बैटरी वोल्टेज पे चेक करेंगे। यहाँ पे देखिए बैटरी चार्ज होना शुरू हो गई है, फैन भी चलना स्टार्ट हो गया है। बैटरी वोल्टेज यहाँ पे राइज हो गई है क्योंकि बैटरियाँ हमारी पुरानी हैं, ख़राब हैं, तुरंत राइज हो गई हैं। अगर बैटरियाँ ठीक होंगी तो धीरे धीरे ग्रेजुअली वो वोल्टेज बढ़ेगी। यहाँ पे देखिए ये चौवन पॉइंट सात वोल्ट थी, वो यहाँ पे अब बैटरियों तक पहुँच गई है। मोस्फेट ऑन हो गए हैं, कंफर्म भी करवा देता हूँ, मोस्फेट ऑन हो गए हैं। सोर्स पे और गेट पे चेक करते हैं, पहली और तीसरी लाइन पे चेक करेंगे, जो कि पहले जीरो वोल्ट थी और वो यहाँ पे पंद्रह वोल्ट आ गई है। मोस्फेट को प्रॉपर यहाँ पे पूरी तरीके से ऑन कर दिया है। यहाँ पे पल्स नहीं है, ड्राइव नहीं है, सीधा पंद्रह वोल्ट दे के मोस्फेट को ऑन किया गया है। इसीलिए मोस्फेट का एम्पेयर यहाँ पे बहुत ज़्यादा रखा जाता है, सौ एम्पेयर के आसपास। चार्जिंग यहाँ पे आ गई है, एम्पेयर मैं दिखा देता हूँ। एक बार यहाँ पे नौ दस एम्पेयर भी आया था, लेकिन तुरंत यहाँ पे अब कंट्रोल हो गया है क्योंकि बैटरियाँ यहाँ पे पूरी पूरी राइज हो गई हैं। देखिए वहाँ पे दूसरा सेट है, उस पर वोल्टेज कम है, यहाँ पे उनतीस आ गई है। टोटल जो है 55 वोल्ट के आसपास पहुँच गई है, इसलिए यहाँ पे एम्पेयर आपका कम दिखा रहा है।